दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं Aalo Tamatar Ki Sabji. तो हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है और इसमें हमने डाल दिया है एक बड़ा चम्मच तेल। अब हम इसमें डाल रहे हैं एक टेबलस्पून जितनी राई, एक टेबलस्पून जितना जीरा, दो हरी मिर्चें। और इसमें हम डालेंगे एक चॉप किया हुआ आलू। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून जितना धनिया पाउडर, आधा टेबलस्पून जितना हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कप जितना पानी। इसे फिर से अच्छे से मिला लेंगे। इसे तीन से चार मिनट तक हम ऐसे ही पकाएँगे। तीन से चार मिनट बाद हम इसमें डालेंगे एक कटा हुआ टमाटर और एक टेबलस्पून जितनी रेड चिल्ली पाउडर। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे अच्छे से ढक के कम से कम आठ से दस मिनट तक इसे ऐसे ही पकाएँगे। आठ से दस मिनट बाद अब हम इसे खोल के चेक कर लेते हैं ये पके हैं कि नहीं। आप यहाँ देख सकते हैं आलू अच्छे से गल चुके हैं और एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हरी मिर्च, धनिया और नींबू के रस का पेस्ट। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच जितना पाव भाजी मसाला। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें आधा कप पानी और डाल देंगे। अब हम इसे ढककर तीन से चार मिनट तक और पकाएँगे। तीन से चार मिनट बाद हम अब खोल के चेक कर लेंगे ये अच्छे से पका है कि नहीं। आप यहाँ देख सकते हैं जो हमारे आलू टमाटर की सब्ज़ी है वो अच्छे से पक चुकी है। अब आखिर में हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। Aalo Tamatar Ki Sabji यहाँ तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.